मेरे एक व्यूअर ने कमर में दब रही नस के ऊपर वीडियो बनाने के लिए मुझे सजेस्ट किया। तो आज का ये वीडियो कमर यानी कि लंबर एरिया, खास तौर से L two, L three, L four, L five के बीच में दब रही नस के ऊपर है, जिसमें हम देखेंगे कि नस का दबना होता क्या है और कैसे कुछ एक्सरसाइजेस करके आप दब रही नस के ऊपर प्रेशर कम कर सकते हैं, नर्व को रिलीज कर सकते हैं और अपने back pain में पूरी तरह से रिलीफ और क्योर पा सकते हैं। मैं dr Tarique kamal फिटनेस और हेल्थ की दुनिया में आप सबका स्वागत करता हूं, जिसका नाम है PhysioFITNESS at Home. कमर दर्द के पीछे जो अलग-अलग कारण होते हैं उनमें कमर में नस का दबना एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम होती है। जिन लोगों का कमर का दर्द कमर से यानी कि लंबर एरिया से स्टार्ट होकर कूल्हे से होता हुआ नीचे एड़ी तक जा रहा है या इन एरियाज में दर्द के अलावा नमनेस या सेंसेशन की प्रॉब्लम हो रही है, तो समझ लीजिए कि आप लोगों को कमर के अंदर यानी कि लंबर एरिया में कहीं ना कहीं नर्व कंप्रेस हो रही है या नस दब रही है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी पर चर्चा करेंगे और जानेंगे कि कमर के अंदर नस का दबना होता क्या है और वो कौन-कौन सी एक्सरसाइजेज हैं जिनको करके आप नस के ऊपर पड़ने वाले प्रेशर को कम कर सकते हैं, नर्व को रिलीज करके अपने कमर के दर्द को ठीक कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं कि ये नस का दबना होता क्या है। स्पाइन की हर हड्डियों के बीच में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और सॉफ्ट स्ट्रक्चर डिस्क होता है, जो शॉक एब्जॉर्बर या कुशन का काम करता है, जो हमें दौड़ने, उछलने और कूदने के दौरान ऊपर और नीचे की हड्डियों को टकराने से रोककर बॉडी को तरह-तरह के जर्क से बचाता है। इन्हीं डिस्क के पीछे और दो स्पाइन की हड्डियों के बीच से नर्व निकलती हैं। जब अलग-अलग कारण से हमारी डिस्क के ऊपर प्रेशर पड़ने लगता है, disc bulge होने लगती है यानी कि दबने लगती है और इतनी ज़्यादा दबने लगती है कि ये अपने एरिया से पीछे स्लिप कर जाती है, पीछे की तरफ मूव कर जाती है। जब ये पीछे की तरफ मूव करती है तो पीछे आ रही नर्व आप फोटो में देख सकते हैं, नर्व को ये कंप्रेस करने लगती है। कमर के इन एरियाज में यानी कि लंबर खास तौर से L three, L four, L five के एरिया में जब नर्व कंप्रेस होने लगती है तो ये नर्व कमर से होते हुए, कूल्हे से होते हुए नीचे की तरफ जाती है, तो इन एरियाज में pain और सेंसेशन की हमें प्रॉब्लम होने लगती है। नस के दबने का ज़्यादातर केस हमारे लंबर एरिया में होता है और लंबर एरिया में भी ज़्यादातर L three, L four, L five के बीच में नर्व कंप्रेस होती है। इसके अलावा ये नर्व लंबर एरिया से थोड़ा नीचे आकर बटक्स के एरिया में पिरिफॉर्मिस मसल्स के पीछे से जब गुजरती है तो पिरिफॉर्मिस मसल्स में टाइटनेस की वजह से भी यहाँ ये नर्व कंप्रेस होती है। अब बात करते हैं कि इन प्रॉब्लम से आप कैसे छुटकारा पाएंगे। सिंपल सा फंडा है, की दब रही नर्व को हम रिलीज करेंगे, इनके ऊपर पड़ने वाले प्रेशर को कम करेंगे या ख़त्म करेंगे। इसके लिए कुछ एक्सरसाइजेज होती हैं जिनको करके आप नर्व के ऊपर पड़ने वाले प्रेशर को रिलीज कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि वो एक्सरसाइजेज आपको कैसे करनी है। आज के एपिसोड की सारी एक्सरसाइजेज नर्व के ऊपर पड़ने वाले टेंशन को रिलीज करने की एक्सरसाइजेज हैं। पहली एक्सरसाइज में आप लेट जाएंगे, अपनी थाई को उठाकर दोनों हाथों से पकड़कर फिक्स कर लेंगे, लेग को धीरे धीरे ऊपर लेकर जाएंगे, एक स्ट्रेच फील होगा, रोक लेंगे थोड़ी देर के लिए, फिर लेकर आएंगे लेग को नीचे धीरे धीरे, फिर लेकर जाएंगे ऊपर, रोक लेंगे। इस एक्सरसाइज में आपकी जो नर्व, sciatic nerve है वो पूरी तरह से स्ट्रेच हो रही है, रिलीज हो रही है, रिलैक्स हो रही है।
दस बार रिपीट करेंगे।
दूसरी एक्सरसाइज में जिस साइड आपको प्रॉब्लम है वो थाई उठाकर दूसरी थाई के ऊपर रख लेंगे, हाथ को फैला लेंगे। अब आप इसी थाई को अपोजिट साइड मूव करेंगे धीरे धीरे, रोक लेंगे लास्ट में, फिर वापस लेकर आएंगे, फिर रिपीट करेंगे। इसमें भी आप अपनी sciatic nerve को स्ट्रेच कर रहे हैं। अगर आपकी sciatic nerve piriformis के नीचे भी कंप्रेस हो रही है तो इससे, इस एक्सरसाइज से रिलीफ मिलेगा। दस बार रिपीट करेंगे। तीसरी एक्सरसाइज लंबर एरिया की स्टेबिलिटी के लिए करेंगे। इस पोजीशन में आ जाएंगे, दोनों हाथों को अपने पेट के ऊपर रख लेंगे। अब आप अपने लंबर एरिया को एक बार नीचे प्रेस करेंगे बेड के ऊपर और एक बार रिलीज करेंगे, नीचे प्रेस करेंगे, रिलीज करेंगे, नीचे प्रेस करेंगे, नीचे जब प्रेस करेंगे थोड़ी देर रोक लेंगे, रिलीज कर लेंगे। इस एक्सरसाइज को एंटेरियर पेल्विक टिल्ट भी बोलते हैं। दस से पंद्रह बार रिपीट करेंगे। अगली एक्सरसाइज भी लंबर एरिया की स्टेबिलिटी के लिए, कोर मसल्स की स्टेबिलिटी के लिए है, ब्रिजिंग एक्सरसाइज करेंगे। कमर को धीरे धीरे ऊपर उठाएंगे, थोड़ी देर रोक लेंगे, फिर धीरे धीरे नीचे लेकर आएंगे, कमर को फिर ऊपर उठाएंगे। इतनी ऊपर उठाना है कि आपकी, आपका पूरा धड़ एक सीध में हो जाए। दस बार रिपीट करेंगे।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि नर्व का दबना क्या होता है ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी और ये सारी एक्सरसाइजेज जो नर्व के ऊपर पड़ने वाले प्रेशर को कम करती हैं ये भी आप अच्छे से सीख गए होंगे। तो आज से ही ये सारी एक्सरसाइजेज स्टार्ट कर दीजिए। आपके जानने वाले में और भी लोग हैं जो नर्व the, कमर के अंदर नस के दबने से परेशान हैं, उनको भी ये वीडियो शेयर करिए ताकि वो लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। वीडियो के बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। कमेंट बॉक्स में और भी आप मुझे सुझाव दीजिए ताकि मैं अपनी वीडियोस को बेहतर से बेहतर कर सकूं। वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए ताकि और भी लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी दबाइए ताकि मैं कोई भी वीडियो बनाऊं तो उसको नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। Thank you.